जय हिंद दोस्तों, काल एकेडमी आप लोग का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। हम Akbar के बारे में देख रहे थे, तीन पार्ट हमने इसका लोड कर दिया, चौथा पार्ट आपके सामने है। हमने देखा था कि कैसे Akbar अपना साम्राज्यवाद आगे बढ़ा रहा है। साम्राज्य बढ़ाते बढ़ाते वो अभी तक हमने जो देखा तीन जगह आमेर, मेड़ता और मेवाड़ को किस तरह अपने कब्जे में ले लिया। आगे हम देखेंगे आज रणथंभौर के बारे में। रणथंभौर का किला जो है राजा सुरजन राय, ये इंपॉर्टेंट है रणथंभौर। जो रणथंभौर का जो किला है किसके अंडर में था, तो ये सबसे पहला क्वेश्चन है, किसके अंडर में था? तो ये जो रणथंभौर का किला है ये सुरजन राय के, सुरजन राय के अंदर में था, जो मेवाड़ के अधीन। किसके अधीन एक काम कर रहा था रणथंभौर? तो मेवाड़ के अधीन कर रहा था। पंद्रह सौ उनहत्तर में मुगलों ने उस पर आक्रमण किया। कब आक्रमण किया? पंद्रह सौ उनहत्तर में। पंद्रह सौ उनहत्तर में क्या किया? मुगलों ने इस पर आक्रमण कर दिया। डेढ़ महीने के घेरे के पश्चात किलों का मुगलों को लास्ट में अंत में सुरजन राय सौंप दिया कि भाई अब हम लड़ नहीं पाएंगे। इसी पर बदायूनी जो इतिहासकार वो लिखते हैं कि सुरजन राय ने विरोध को बेकार मानकर अपने दो पुत्रों को संधि की बातचीत के लिए Akbar के पास भेजा कि भाई युद्ध वुद्ध से ज़्यादा कुछ नहीं होगा, लगा कि यार बेकार हो जाएगा, तो इसीलिए संधि के लिए अपने दो बेटों को क्या भेजा, Akbar के पास भेजा और तब Akbar की शर्तों को मानकर किला मुगलों को सौंपा। ठीक है, तो युद्ध किया गया, लेकिन डेढ़ महीने के बाद उसको लगा कि संधि मतलब कोई फ़ायदा है नहीं युद्ध लड़ने से, इसीलिए वो क्या किया, संधि के लिए तैयार हो गए, अपने दो पुत्रों को Akbar के पास भेज दिया था। ठीक है, परंतु राजपूतों के वर्णन के अनुसार जो राजपूत वर्णन करते हैं कि Akbar का आक्रमण सफल न होने पर राजा bhagwandas और राजा mansingh ने सुरजन राय से मिलकर उसे Akbar का आधिपत्य स्वीकार के लिए मना लिया था। इसका मतलब कि इसमें जो योगदान था, आ, कह सकते हैं bhagwandas और mansingh ने मिलकर ज़बरदस्ती उनको करवाया कि भाई मान लो नहीं तो अंत में बुरा हाल होगा। रणथंभौर का जो किला था बहुत आसानी से मिल गया इसको, सिर्फ संधि के बेस पर। अब आया दूसरा कालिंजर। कालिंजर के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट था। कालिंजर पंद्रह सौ उनहत्तर में ही, पंद्रह सौ उनहत्तर में कालिंजर के दृढ़ किले पर Akbar का आधिपत्य हो गया। Akbar ने मजनू खां, इंपॉर्टेंट है मजनू खां, किसको? तो मजनू खां को किले पर आक्रमण के लिए भेजा, परंतु किले के मालिक, मालिक राजा रामचंद्र, राजा रामचंद्र जो थे किले के मालिक थे राजा रामचंद्र ने चित्तौड़ और रणथंभौर के किले के पतन से सबक पहले ही ले लिया था कि कैसे चित्तौड़ और रणथंभौर पर Akbar आक्रमण किया था, उसे अपने कब्जे में लिया था और उसके बिना किसी विरोध के किले को मुगल को सौंप दिया कि भाई साहब हम नहीं लड़ेंगे आपसे, आप ले लीजिए। रामचंद्र जी ने बोला कि कालिंजर आप ले लीजिए, हमें आपसे युद्ध नहीं करना। राजा रामचंद्र को इलाहाबाद के निकट एक जागीर दे दी गई, उसमें वो खुश हो गया और किले पर क्या हो गया, मुगलों का आधिपत्य हो गया। ठीक है, कालिंजर हमने देखा।
अब अगला आया मारवाड़। अगला क्या है? मारवाड़। 1570 में 1570 में मारवाड़ ने स्वेच्छा से Akbar Akbar का ये भी आधिपत्य स्वीकार कर लिया। देख रहे हैं कि लगभग बहुत सारे जो राज्य है राज, राजस्थान के या अगल बगल के, उन्होंने खुद स्वेच्छा से Akbar को कहा कि भाई ले लो, क्योंकि उसे पता युद्ध पता है युद्ध करने से कोई फ़ायदा है नहीं। Akbar के दृढ़ उद्देश्य और चित्तौड़ एवं रणथंभौर के किला, चित्तौड़ और रणथंभौर पे जैसे ही आक्रमण करके Akbar Akbar अपने अंदर लिया तो सारे राजपूत इससे डर गए। से राजपूत शासकों के विरोध करने की शक्ति कहा कि भाई अब हम लोग नहीं कर पाएंगे। जब चित्तौड़ और रणथंभौर जैसे किलों को आराम से कर लिया आधिपत्य। इसके अतिरिक्त राजपूत शासकों के प्रति Akbar की उदारता की नीति भी राजपूत राजाओं के आत्मसमर्पण के लिए उत्तरदायी था। निश्चित है कि वो क्या करता था कि राजपूत को हराता था, उसका अपना कब्जा लेता था, अंत में उसे दे कर कहता था कि ठीक है आप सिर्फ आधिपत्य स्वीकार कर लीजिए, इससे ज़्यादा हमें कुछ कुछ नहीं चाहिए। तो उदारता के कारण क्या है कि लोग जितने भी राज राजपूत लोग हैं या जितने भी राजा हुए आराम से उसको क्या करते थे, इधर विवाह संबंध में अपना रिलेशन बना लेते थे उनसे और अच्छी मनसबदारी भी प्राप्त कर लेते थे। जोधपुर के शासक मालदेव की मृत्यु, उसके बाद बेटे, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर कि राजपूत शासकों के प्रति Akbar की उदारता की नीति भी विभिन्न राजपूत राजाओं के आत्मसमर्पण के लिए उत्तरदायी तो थे। जोधपुर के जो शासक थे मालदेव की मृत्यु हो चुकी थी। ये मालदेव बहुत शक्तिशाली था, हमने पिछले चैप्टर में देखा था ना मालदेव। अब इनकी मृत्यु हो चुकी थी और उसके बेटे तत्कालीन शासक जो चंद्रसेन थे, राजा चंद्रसेन, जो मालदेव के बेटे से राजा चंद्रसेन, ठीक है, चंद्रसेन, उनके जो बेटे थे उदय, उसके पश्चात आए, उसके बाद उदय सिंह आए ने Akbar से भेंट किया, उसके अधीनता आराम से स्वीकार कर लिया। Akbar ने बीकानेर के राजघराने की लड़की से भी विवाह किया तथा एक दूसरा विवाह जैसलमेर की हर राय की लड़की से किया। हर राय, ठीक है, जैसलमेर की एक हर राय उसकी लड़की के से इन्होंने क्या किया, विवाह किया था। तो Akbar इस प्रकार से देखने विवाह संबंधी बहुत सारे रिलेशन बनाकर राजपूतों को खुश किया और उसके आधिपत्य भी स्वीकार करने के लिए मजबूर किया, ठीक है। इस प्रकार 1570 तक मेवाड़ के अधीन कुछ किलों और अधीनस्थ प्रदेशों के अतिरिक्त राजस्थान के सभी 1570 तक लगभग सभी जितने भी शासक है मुगल अधीनता स्वीकार कर ली थी। Akbar पहला मुसलमान शासक था जिसने राजस्थान में इतनी बड़ी अधिक सफलता प्राप्त की थी। सभी राजपूत राजाओं शासकों ने Akbar की अधीनता को ही स्वीकार नहीं किया, बल्कि वे उसकी सेवा में भी आ गए। बहुत बड़ी बात है। Akbar ने राजस्थान के कुछ महत्वपूर्ण किलों पर ही मुगल आधिपत्य स्थापित किया, अन्यथा प्रायः सभी राजपूत शासकों के राज्य उनको वापस कर दिए कि आप अपना शासन कीजिए। इसके अतिरिक्त उनकी विदेश नीति Akbar ने अवश्य अपने हाथों में ली कि विदेश नीति हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाएगा कि विदेश नीति अपने हाथ में रखी।
विदेश नीति लेने के फ़ायदे भी ये थे क्योंकि जितने भी उत्तर पश्चिम से भी जो भी यहाँ पर भारत में आक्रमण करना चाहते थे, उसमें मुग़ल चाहता था कि हम डायरेक्ट रूप से उनका हम विरोध करें, कि दूसरा उसमें कोई हस्तक्षेप न कर पाए। कर्नल टॉड जो हैं, एक इतिहासकार है, वो लिखते हैं, वास्तव में मुग़ल साम्राज्य का संस्थापक Akbar था। कर्नल टॉड के अनुसार से निश्चित है कि मुग़ल संस्थापक अगर माना जाए तो Akbar को ही माना जाना चाहिए, क्योंकि राजपूत स्वतंत्रता का प्रथम सफल विजेता कौन था? तो Akbar था। अब मारवाड़ के बाद आता है गुजरात का नंबर। हमने राजपूत का देख लिया कि लगभग राजस्थान का सारा एरिया इन्होंने कब्जे कर लिया। अब आया किसका? तो गुजरात का नंबर आया। गुजरात एक धनवान प्रदेश था, शुरू से ही वहाँ धन है। उसे पश्चिम देशों से व्यापार करने के केंद्र स्थल माना, क्योंकि ये जो गुजरात का एरिया है, यहीं से क्या होता है कि जो वेस्टर्न जो एरिया है वहाँ पर वेस्टर्न एरिया से क्या होता है कि बिजनेस चलता था। मक्का की यात्रा भी मुसलमान इसी रास्ते से जाते थे। राजस्थान को जीतने के पश्चात ही गुजरात, गुजरात राजस्थान जैसे ही जीता गया, अब उस गुजरात की विजय और सुरक्षा भी उसी प्रकार से संभव थी। Akbar के विद्रोही संबंधी मिर्जाओं ने यहाँ शरण रखी थी। ये ऐसा जगह था कि Akbar का जो विरोधी सब गुजरात में आके रहता था, क्योंकि ये बॉर्डर था, जहाँ कुछ होता था ये यहाँ से निकल लेता था। Akbar के विद्रोही संबंधी मिर्जाओं ने यहाँ शरण लेके थे और गुजरात की अव्यवस्था से उठाकर लाभ उठाकर वे काफ़ी शक्तिशाली बन चुके थे। Akbar का जो विरोध था, विरोधी जितने भी। गुजरात का शासक एक था मुजफ्फर खां तृतीय। देखिएगा ये बहुत क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, मुजफ्फर खां प्रथम द्वितीय नहीं तृतीय, प्रथम तृतीय। ये एक अयोग्य शासक था और एक प्रकार से अपने अधिक अधिकारी इतमाद खां को कैदी कैदी था। राज्य की स्थिति बहुत ही अव्यवस्थित थी और वहाँ प्रजा में असंतोष था। ऐसी परिस्थिति में Akbar को लगा कि यार अब गुजरात को जीतने का काफ़ी सही समय है। मुजफ्फर खां, इतमाद खां आदि सभी ने Akbar के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया। Akbar ने आगे बढ़कर काम्बे तक अधिकार किया। ठीक है, गुजरात के काम्बे तक इसने अधिकार कर लिया। इब्राहिम मिर्जा का पीछा किया और अति विषम परिस्थिति से सरनाल के युद्ध में, सरनाल का युद्ध, ये सब सारे युद्ध सुने नहीं जाते हैं इसलिए मैं बता देता हूँ। सरनाल का युद्ध कराया था। इस सरनाल के युद्ध में क्या हुआ था, इसी सरनाल के युद्ध, पहली बात याद रखिएगा नाम काफ़ी अलग टाइप है। तो सरनाल के युद्ध में इब्राहिम मिर्जा को इन्हें मारा था। किसने मारा था? इब्राहिम मिर्जा को। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इब्राहिम मिर्जा को उसने मारा। Akbar Agra, इसके बाद गुजरात का सूबेदार बना दिया किसको? खाने आजम मिर्जा अजीज कोक्का। मिर्जा अजीज कोक्का याद रखिएगा, मिर्जा अजीज कोक्का को गुजरात का सूबेदार बनाकर वो क्या हुआ, Akbar वापस Agra आ गया। जैसे ही Agra, ये यहाँ देखिएगा एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ आ जाता है कि यहाँ पर किसको बनाया, तो कोका को।
मिर्ज़ा कोका को सूबेदार बनाकर वो Agra आ गया। कहाँ आ गया? Agra आ गया। अब Agra तो आ गया, लेकिन बाद में हुआ क्या, जैसे ही वो Agra पहुंचा कि गुजरात में विद्रोह हो गया। पंद्रह सौ तिहत्तर में गुजरात में क्या हो गया? विद्रोह हो गया। मोहम्मद हुसैन मिर्ज़ा जो दौलताबाद भाग गया, गुजरात वापस आ गया। जैसे ही पता चला कि Akbar गया है, वो क्या हुआ, दौलताबाद भाग गया था, फिर से वो क्या हो गया, गुजरात आ गया। और खाने आज़म ने Akbar से सहायता मांगी। खाने आज़म जो कोका था, मिर्ज़ा अजीज़ कोका, वो तुरंत लेटर भेजा किसको, तो Akbar को, वहाँ से कि हमें हेल्प चाहिए। Akbar ने Fatehpur Sikri से अहमदाबाद की 450 मील दूरी, 450 मील की दूरी सिर्फ और सिर्फ 9 दिन में, यानी कि एक दिन में 50 मील वो चला। तो आप सोच लीजिए कि 450 मील की दूरी मात्र वो 9 दिन में सफ़र कर कर कहाँ पहुँचा, गुजरात पहुँचा। ठीक है, अहमदाबाद के निकट जो युद्ध हुआ, Akbar उस समय वहीं था। उस, उसमें विद्रोही जितने सारे को परास्त किया। शाह मिर्जा भाग गया और गुजरात का विद्रोह पूर्ण रूप से समाप्त हो गया। खाने आजम को ही जो कोका था उसको सूबेदार रखा गया, चेंज नहीं किया गया। टोडरमल को गुजरात की लगान व्यवस्था के लिए उत्तरदायी दिया गया। किसको? टोडरमल को। टोडरमल को बोला कि ठीक है, वो तो रहेंगे सूबेदार, आप क्या कीजिएगा कि जितने भी लगान वगैरह है आप उसको देखिए। गुजरात गुजरात का दूसरा आक्रमण Akbar के ही नहीं बल्कि संसार के इतिहास में बहुत द्रुतगामी, इतना तेज का आक्रमण कहीं नहीं, कभी नहीं हुआ। गुजरात Mughal साम्राज्य का अंग बन गया। यहीं पर Akbar की भेंट पहली बार पोर्चुगीज से हुई, पुर्तगाली से। किससे हुई? पहली बार पुर्तगाली से यहीं पर वो मिला था। ठीक है, गुजरात में। गुजरात अभियान के दौरान ही Akbar ने पहली बार समुद्र दर्शन, इसके पहले वो समुद्र कभी नहीं देखा था, पहली बार गुजरात दर्शन में ही वो पहली बार देखा। उसने गुजरात विजय की स्मृति में ही राजधानी Fatehpur Sikri में एक बुलंद दरवाज़ा, Fatehpur Sikri में क्या बुलंद दरवाज़ा, क्वेश्चन भी आ सकता है, बुलंद दरवाज़ा किसकी स्मृति में बनाया था? तो गुजरात विजय की स्मृति में उन्होंने उसने बुलंद दरवाज़ा बनवाया था। ठीक है, अब गुजरात हमने देख लिया, गुजरात तक पहुंच गया, काफ़ी बड़ी साम्राज्य हो चुकी थी यहाँ तक। अब इसके बाद पूर्व में बढ़ा है बिहार, बिहार और बंगाल, बिहार और बंगाल। अब ये उधर की ओर बढ़ा। सूरवंश के पंथ, क्योंकि उस समय क्या चल रहा था, बिहार और बंगाल में सूरवंश का ही चलता आ रहा था के पश्चात अब लेकिन सूरवंश खत्म हुआ। उसके बाद बिहार के अफगान सूबेदार सुलेमानी किरानी, कौन नाम था? सुलेमानी किरानी ने अपने को स्वतंत्र शासक घोषित कर दिया। उसने बंगाल को जीतकर असम तक अपनी सीमा पहुंचाई, असम तक। ठीक है, किरानी जो था काफ़ी शक्तिशाली अभी तक, असम तक अपनी सीमा तक अपने राज का विस्तार किया। उसने Akbar के आधिपत्य को बाद में स्वीकार कर लिया, लेकिन पंद्रह सौ बहत्तर में उसकी क्या होगी, मृत्यु हो गई। पंद्रह सौ बहत्तर में उसकी मृत्यु के पश्चात उसका पुत्र दाऊद नाम था उसका, उसके पुत्र का नाम क्या था? दाऊद था। उसकी गद्दी पर जैसे ही मालिक बना, दाऊद ने अपने को स्वतंत्र घोषित कर लिया कि हम Akbar के आधिपत्य को स्वीकार नहीं करेंगे। इस प्रकार से देखा गया कि पटना के मुगल किले पर आक्रमण करके लास्ट में उसे नष्ट किया। Akbar ने मुनीब खां खान खाना को दाऊद पर आक्रमण किया। देखा कि भाई ये हमारा जो Akbar का पटना का जो किला था, मुगल की मुगल किला, उसको ध्वस्त कर दिया, इसका मतलब हमारा विद्रोह किया। तो Akbar ने किसको? मुनीम खां को, मुनीम खां को क्या भेजा कि दाऊद पर आक्रमण करो और उसको नष्ट कर दो, उसको हरा कर मेरे पास लाना। ठीक है, वो बोला कि ठीक है मैं जाता हूँ। तो दाऊद को हराने के लिए अब भेजा गया किसको? मुनीम खां को, जो खाने खाना की उपाधि दान किए थे, बिहार को जीतने का आदेश दे दिया। पंद्रह सौ चौहत्तर में, पंद्रह सौ चौहत्तर में यही मुनीम खां क्या किया? दाऊद पर आक्रमण किया। स्वयं Akbar भी उसकी सहायता के लिए चला गया। हाजीपुर के किले को जीतकर Akbar ने संपूर्ण बिहार को, कौन सा किला जीता था? हाजीपुर को जीतकर वो संपूर्ण बिहार को अपने अंदर कर लिया। ठीक है, दाऊद बंगाल की ओर भाग गया। दाऊद क्योंकि बिहार को जीत लिया तो अब, अब ये किधर भागा? बंगाल की ओर भाग गया। जैसे ही बंगाल की ओर भागा, मुनीम खान को बंगाल को जीतने का उत्तरदायी बाद में फिर देखकर Fatehpur Sikri बोला कि ठीक है यार, हम बिहार से अब रिटर्न होने Agra, तुम जाओ अब बंगाल में उसे हरा कर आ जाओ। मुनीम खान ने गढ़ी और उसके पश्चात बंगाल की राजधानी उस समय, बंगाल की राजधानी उस समय क्या थी? टांडा। टांडा बंगाल की राजधानी क्या थी? टांडा। टांडा को जीत लिया। अभी तक दाऊद ने एक भी स्थान पर मुगलों का मुकाबला नहीं किया, सिर्फ वो भागता रहा, सिर्फ वो भागता रहा। पंद्रह सौ पचपन में तुर्कोई नामक स्थान पर, यहाँ ध्यान देने वाली बात है, बात है कब पहला किया, क्योंकि अभी तक तो देख रहे हैं ना सिर्फ भाग रहा है, सिर्फ भाग रहा है, भागने के अलावा कुछ नहीं कर रहा है। लेकिन पंद्रह सौ पचहत्तर में कब तक भागेंगे, है ना, ये तो बात है, कब तक भागते रहेंगे, युद्ध तो करना ही पड़ेगा। अगर आपको चाहिए वो राज्य तो युद्ध तो करना पड़ेगा। पंद्रह सौ पचहत्तर ये दिन है, ईस्वी पंद्रह सौ पचहत्तर में तुकरोई नामक स्थान पर पहली बार उसका मुकाबला हुआ। कहाँ? तुकरोई, बंगाल में तुकरोई नामक स्थान पर मुगलों से सामना हुआ, परंतु उसकी पराजय हुई और वहाँ वहाँ से वो भाग गया। दाऊद ने मुनीम खां से एक संधि बाद में कर ली, जिसके अनुसार उसने मुगल आधिपत्य स्वीकार कर लिया और उड़ीसा के अंत में जागीर उसको दे दिया गया दाऊद को कि भाई आप उस पर राज कीजिए। परंतु शीघ्र ही मुनीम खां की मृत्यु हो गई और दाऊद खां ने मुगलों की से की गई संधि को ठुकरा दिया। अब क्या हुआ कि यहाँ पर मुनीम खां मर गया, जो Akbar का जो था भेजा हुआ खाने खाना, उसकी मृत्यु हो गई। तब देखा कि यार ये दाऊद की मृत्यु हो गई, चलो फिर से आक्रमण करते हो, क्या क्या फिर से आक्रमण किया और तथा टांडा जो है राजधानी बंगाल की टांडा पर आक्रमण करके उसे जीत लिया। Akbar ने खाने जहाँ किसको फिर भेजा? खाने जहाँ को, खाने जहाँ को बंगाल का सूबेदार बनाकर भेजा। अंत में राजमहल के निकट, राजमहल सॉरी, अंत में क्या हुआ, राजमहल, हाँ यहाँ पर बात, राजमहल के निकट युद्ध में दाऊद पकड़ा गया। दाऊद लास्ट में पकड़ा गया, उसे मृत्युदंड दे दी गई। बंगाल पर मुगलों का अधिकार हो गया। इस प्रकार दो वर्ष पंद्रह सौ चौहत्तर से छिहत्तर के संघर्ष के पश्चात बिहार और बंगाल पर मुगलों का अधिकार हुआ। स्मिथ लिखते हैं, वी स्मिथ क्या कहते हैं कि बंगाल का स्वतंत्र राज्य जिसका अस्तित्व 236 वर्षों से चला आ रहा था, 1340 से लेकर 1576 तक चला रहा, मक्कार दाऊद के साथ, जिसे शासन के बारे में कुछ नहीं आता था, लास्ट में समाप्त हो गया, है ना। दाऊद के साथ ही वो समाप्त हो गया। किसके अंदर आ गया? पूरी तरीके से मुगल के अंदर आ गया, Akbar के अंदर आ गया, ठीक है। अब यहाँ इसके बाद हम लोग देखेंगे काबुल के बारे में। काबुल, अब देखेंगे हम लोग काबुल के बारे में। काबुल के साथ क्या हुआ? Akbar का सौतेला भाई जो था हकीम मिर्ज़ा, उस समय हमने देखा था पहले हकीम मिर्ज़ा क्या था, हकीम मिर्ज़ा काबुल का शासक था, उसका सौतेला भाई था। पंद्रह सौ छियासठ से लेकर सड़सठ में उसने पंजाब पर भी आक्रमण कर लिया, परंतु उसे अंत में विफल कर कर वापस कर दिया गया। पंद्रह सौ इक्यासी में उसने भारत पर फिर से आक्रमण किया। पंद्रह सौ इक्यासी में हामिद मिर्ज़ा ने फिर से आक्रमण किया पंजाब पे ही। उस समय बंगाल और बिहार में विद्रोह हो रहे थे और विद्रोही Akbar के स्थान पर हकीम मिर्ज़ा को दिल्ली के सिंहासन पर बैठाने के लिए तत्पर थे। जो विद्रोही थे गुजरात वाले और भी जितने हैं, वो बोलता था हकीम मिर्ज़ा के को कि तुम भाई आक्रमण करो, हम तुम्हें गद्दी पर बैठाएंगे, दिल्ली की गद्दी पर बैठाएंगे। Akbar की धार्मिक नीति से असंतुष्ट होकर कुछ मोल्ला मौलवियों ने भी क्या किया, Akbar के विरुद्ध विरोध करना स्टार्ट किया, क्योंकि Akbar उदार नीति था, हिंदू मुस्लिम सबको एक मानता था। तो जितने भी मौलवी लोग थे वो कहते थे कि यार Akbar सही आदमी नहीं, इसीलिए वो किसका, हकीम मिर्ज़ा से जाकर मिल गया और Akbar के विरुद्ध षड्यंत्र रचना शुरू कर दिया। Akbar के कुछ प्रतिष्ठित सरकार सरदार भी हकीम मिर्ज़ा से Akbar के विरुद्ध पत्र व्यवहार कर रहे थे। इसी स्थिति में हकीम मिर्ज़ा को लाभ प्राप्त करने की आशा हुई कि अब हम शायद हो सके तो हम दिल्ली की गद्दी पर बैठ सके, परंतु जब वह सिंधु नदी पार करके लाहौर की तरफ बढ़ रहा था, तब अपनी आशा के विपरीत उसने देखा कि पंजाब में उसे जैसे ही आया, इतना तो देखा कि पत्र व्यवहार से हुआ, लेकिन जैसे ही पंजाब में इंटर किया तो उसे किसी ने भी हेल्प नहीं किया, किसी ने भी सहायता नहीं मिली। इसी बीच Akbar स्वयं उसका मुकाबला करने के लिए आगे बढ़ गया, ठीक है, वो Agra से बढ़ गया पंजाब की ओर।
हकीम मिर्ज़ा ने जब यह देखा कि भारत में Akbar की स्थिति बहुत मजबूत है और यहाँ उसे कोई भी हेल्प नहीं मिलेगा, सहायता नहीं मिलेगा, तब वह बोला कि भाई साहब काबुल लौटने में ही ज़्यादा बेहतर है, अदरवाइज हम मारे जाएंगे। Akbar ने राजा mansingh को काबुल पर अधिकार करने के लिए आगे भेजा। ठीक है, यहाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है किसे, तो mansingh को। mansingh को बोला कि ठीक है यार, वो बहुत, बहुत ज़्यादा मिर्ज़ा उछल रहा है, काम करो तुम जाओ और उस पर आधिपत्य करके आओ। किस, किसको बोला? mansingh को। ठीक है, काबुल भेजा। mansingh को काबुल भेज दिया गया कि भाई अब आप जाइए वहाँ पर जाकर आप युद्ध कीजिए। तब क्या हुआ कि राजा mansingh ने काबुल पर अधिकार कर लिया और हकीम मिर्ज़ा को बिना लड़े ही भाग गया। वो नहीं लड़ा कि भाई ये तो बहुत पावरफुल है। उसने Akbar की अधीनता स्वीकार करने का संदेश भेजा, परंतु Akbar ने उसे व्यक्तिगत रूप से पेश होने की मांग की कि तुम खुद आओ, स्वयं अपने मेरे पास आओ, लेकिन उसे स्वीकार नहीं किया। बोला कि नहीं। Akbar उसकी बहन ब-, आ, बस्तुनिशा नहीं बख्तुनिशा वख्तुनिशा बेगम वख्तुनिशा बेगम का को काबुल का सूबेदार बनाकर वापस आ गया। ठीक है, बख्तुनिशा जो था उस Akbar उस जो उसकी बहन थी, किसकी बहन, तो यहाँ पर ध्यान देखिए किसकी बहन का बात कर, तो मिर्ज़ा का बात कर रहा है। हकीम मिर्ज़ा की बहन को बोला कि ठीक है तुम यहाँ पर सूबेदार बन जाओ वापस। इसके बाद क्या हुआ, जैसे ही Akbar के वापस आ जाए, वहाँ से Akbar सहायता के लिए गया था, वो भी वापस आने पर हकीम मिर्ज़ा काबुल फिर आ गया और स्वयं शासन की देखभाल करने लगा। यद्यपि उसकी बहन वहीं का वहीं रह गई, वो कुछ नहीं कर पाई। परंतु उसी वर्ष जुलाई पाँच सौ इक्यासी, पंद्रह सौ इक्यासी में, सेम पंद्रह सौ इक्यासी में उसकी मृत्यु हो गई। Akbar ने काबुल को मुगल साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया पंद्रह सौ इक्यासी में और राजा mansingh को वहाँ का सूबेदार बनाया गया। ठीक है, काफ़ी इम्पोर्टेंट यहाँ पर हमने देखा कि कैसे कैसे लगभग पूरे देश में, नॉर्थ इंडिया, ईस्टर्न इंडिया और नॉर्थ ईस्ट में किसका अधिकार हो गया, तो Akbar का हो गया। अगला जो देखेंगे कश्मीर के बारे में। ठीक है, किसके बारे में देखेंगे, तो कश्मीर के बारे में देखेंगे। कश्मीर के शासक यूसुफ खां का क्या नाम था, यूसुफ खां ने Akbar की अधीनता स्वीकार करना मान लिया था, परंतु वह स्वयं Akbar से भेंट करने नहीं, Akbar से लोग डरता था लेकिन भेंट नहीं करेंगे मान लिए, लेकिन इस कारण Akbar उससे संतुष्ट न था। उसने कश्मीर को अपने साम्राज्य में सम्मिलित करने का निश्चय किया, किसी भी अधीनता से काम नहीं चलेगा, वो मेरे सामने आया भी नहीं, हम क्या करेंगे, युद्ध करेंगे। पंद्रह सौ पचासी में वह स्वयं एक बड़ी सेना लेकर लाहौर की ओर बढ़ा। पंद्रह सौ छियासी में कासिम खां और राजा bhagwandas को कश्मीर विजय के लिए भेजा। किसको भेजा? कासिम खां को, कासिम खां और साथ में साथ bhagwandas को।
bhagwandas को भेजा कि जाइए कश्मीर में आप आक्रमण करके लाइए। यूसुफ खान ने मुगलों का मुकाबला किया, परंतु युद्ध अधिक न चला। यूसुफ खान अपनी दुर्बलता समझता था और मुगल सेना जारे, बर्फ और रसद की कमी से दुखी था। यूसुफ खान संधि को लास्ट में तैयार हो गया और मुगल को भी लगा कि यार यहाँ रासद मिलेगा, इतना ठंडी बर्दाश्त कर नहीं सकते। दोनों लोग संधि करने को तैयार हो गए, परंतु जब Akbar के सामने प्रस्तुत हुआ तब उसे अंत में यही डर था कैद होने का, तो लास्ट में उसको कैद कर लिया गया क्योंकि संधि की शर्तें Akbar को स्वीकार नहीं थी। यूसुफ खां के पुत्र याकूब खां ने मुगल के मुकाबले की तैयारी की, परंतु राजधानी श्रीनगर में विद्रोह हो जाने के कारण उसे वापस जाना पड़ा। Akbar के आदेश से आगे बढ़ती हुई मुगल सेना ने श्रीनगर पर अंत में अधिकार कर लिया। श्रीनगर में अब मुगलों का अधिकार हो गया। याकूब खां जो था वो भी भाग गया, बाद में उसमें आत्मसमर्पण भी कर दिया और उसको कैद कर लिया गया। इस प्रकार पंद्रह सौ छियासी में, पंद्रह सौ छियासी में क्या हुआ कि मुगलों का अधिकार हो गया। पंद्रह सौ छियासी में कश्मीर को मुगल साम्राज्य में सम्मिलित कर दिया गया। अब इसके बाद देखेंगे हम लोग सिंध। सिंध के बारे में देखेंगे क्या है सिंध के बारे में। ओके, अब्दुल रहीम खाने खाना, अब्दुल रहीम खाने खाना, अब्दुल रहीम खाने खाना को मुल्तान का सूबेदार बनाकर Akbar ने उसे सिंध को जीतने का उत्तरदायी मुल्तान का सूबेदार बना दिया कि भाई साहब आप मुल्तान का सूबेदार बन गए हैं, लेकिन आगे भी तो बढ़िए। सिंध को जीतने का उत्तरदायी दिया गया कि सिंध को आप जीते। पंद्रह सौ इक्यावन, पंद्रह सौ इक्यानवे, पंद्रह सौ इक्यानवे में खाने खाना ने सिंध पर आक्रमण किया। सिंध के शासक का नाम था जानी बेग। क्या नाम था? जानी बेग। जानी बेग ने साहस से मुगलों का आक्रमण किया, लेकिन दो, दो युद्धों में उसके अंत में पराजय हुई और उसने मुगल साम्राज्य आधिपत्य स्वीकार कर लिया। थट्टा और शहवान, थट्टा और शहवान के किले और संपूर्ण सिंध मुगलों के अधीन आ गया। इस प्रकार से सिंध भी मुगल के अधीन आ गया। अब जब सिंध का बात किया जाए तो सिंध जब आ गया तो अब तो उधर कुछ बचा ही नहीं। हमने देखा काबुल हो गया, सिंध हो गया, सब तो लगभग के मुगल के अधीन आ गए। अब अगर देखा जाए बिहार और बंगाल, बाद में बचा उड़ीसा, उड़ीसा को भी कब्जा किया गया। इसी समय राजा mansingh बिहार का सूबेदार बनाया गया था, हमने पहले भी देखा। कुतलू खां, कुतलू खां ने अपने को उड़ीसा में स्वतंत्र शासक घोषित किया था। पंद्रह सौ नब्बे ईस्वी में जो mansingh जो था उसने उस उड़ीसा पर आक्रमण किया। कुतलू खां की मृत्यु हो चुकी थी। उसके पुत्र जो निसार खां थे, कुतलू खां के पुत्र निसार खां जो था ने राजा mansingh का मुकाबला किया, लेकिन अंत में पराजय हो गया। Akbar काफ़ी मजबूत, तो उसके जितने भी राज्य थे काफ़ी मजबूत हो गए थे। उड़ीसा की जागीर उसे ही दे दी गई, परंतु पंद्रह सौ बानवे में उसने फिर से विद्रोह किया। ठीक है, कुतलू खां के बाद निसार खां जो आया था अंत में दे दिया mansingh के भाई करो, लेकिन फिर से उन्होंने पंद्रह सौ बानवे में विद्रोह किया और इस बार राजा mansingh ने बोला कि नहीं, अब बर्दाश्त नहीं करेंगे, परास्त करके उसको भगा दिया और उड़ीसा को पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में पूरी तरीके से मुगल साम्राज्य में शामिल कर दिया गया। ठीक है, तो देख रहे हैं कि तो उदार नीति तो अपनाता था, लेकिन किसी किसी को लगता था कि यार शायद हम फिर से इस वहाँ पर कब्जा कर सकते हैं, लेकिन Akbar को जानता लगता है सही से नहीं था वो लोग। आगे बात करेंगे बलूचिस्तान का। बलूचिस्तान फरवरी पंद्रह सौ पंचानवे, मीर मासूम, मासूम नहीं है, मीर मासूम को बलूचिस्तान पर आक्रमण करने के लिए Akbar भेजा। Akbar किसको भेजा? मीर मासूम को, जिसने उसी वर्ष सीबी के किले पर आक्रमण। तो यहाँ पर क्वेश्चन है सीबी का किला कहाँ है? तो बलूचिस्तान में, ठीक है, क्वेश्चन है। तो सीबी के किले पर आक्रमण करके उसे जीत लिया। बलूच बलूचियों ने से मुगलों के कंधार की सीमा तक के भू क्षेत्र पूरे छीन लिए। कहाँ तक के? कंधार के क्षेत्र में। इस प्रकार बलूचिस्तान मुगल साम्राज्य का एक अभिन्न अंग बन गया। ठीक है, हमने देखा कि बलूच सिंध तक पहुंच गया, बलूचिस्तान तक पहुंच गया, अंत में कंधार के बॉर्डर तक वो पहुंच गया। अब आया कंधार, अंतिम देखेंगे कंधार। अप्रैल 1595 कंधार बिना किसी युद्ध के मुगलों को प्राप्त हो गया। कंधार पर्शिया के अधिकार में था। किसके अधिकार में था? हमने स्टार्टिंग में ही देखा था किसके अधिकार में था, तो पर्शिया के अधिकार में था। परंतु वहाँ के तत्कालीन जो समय किलेदार थे हुसैन मिर्ज़ा, हुसैन मिर्ज़ा के संबंध पर्शियन दरबार से खराब हो गया था। अपनी सुरक्षा के कारण उसने किला स्वेच्छा से मुगल सरदार शाह बेग को दे दिया कि भाई अब आप ही देखिए, और वो मुगल से पूरा जो कंधार है किसके अंदर चलाया, मुगल सरकार के अंदर आ गया, Akbar के अंदर आ गया। इतनी बड़ी साम्राज्य को लेकर चला। उसके बाद भी हम देखेंगे कि अगला टॉपिक में कि कैसे दक्षिण भारत को जीता उसने, कैसे मध्य एशिया और उच्च उत्तर पश्चिम के सीमा प्रांत और आगे तक कैसे बढ़ा है ना। फिर देखेंगे Akbar के समय कैसे कैसे विद्रोह हुए थे और विद्रोह को कैसे उसने खत दबाया। ये सारी चीज़ों को हम अगले चैप्टर में देखें। तो कैसा लगा हमारा वीडियो, प्लीज़ अगर आपको लाइक हो, अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.